नमस्कार, Today Bihar News देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ प्रकाश सिंह। बिहार में भी अब कोरोना से कोहराम शुरू हो गया है। बिहार में अब तक दो मरीजों की मौत हो गई है। आज दूसरी मौत पटना के एम्स में ही हुई है। उसी एम्स में कोरोना के पहले पॉजिटिव मरीज की भी मौत हुई थी, जो मुंगेर का रहने वाला है। दूसरा मरीज बिहार के वैशाली के राघोपुर का रहने वाला है। 35 वर्षीय युवक को 14 अप्रैल को पटना के एम्स में भर्ती कराया गया था। उसके, उसे सांस लेने में तकलीफें थी, सर्दी थी, खांसी थी, उसके साथ ही वह टाइफाइड से भी ग्रसित था। जिसके बाद उसकी जांच जांच कराई गई और जांच रिपोर्ट आइसोलेशन वार्ड में रखकर जब उसकी जांच कराई गई तो जांच रिपोर्ट उसकी पॉजिटिव आई आई और पॉजिटिव आने के बाद आज उसने दम तोड़ दिया है। तो बिहार में कोरोना का कोहराम जो है वो अब देखने को मिल रहा है। अब तक दो मरीजों की मौत हो चुकी है। पहले मरीज जो मुंगेर का था वो दुबई से चलकर आया था, लेकिन ये दूसरा मरीज जो आज जिसकी मौत हुई है वैशाली के राघोपुर के 35 वर्षीय युवक की, इसकी सबसे बड़ी बात यह है कि ट्रैवल हिस्ट्री नहीं रही है, यह Patna से बाहर कभी कहीं गया ही नहीं है। तो जाहिर सी बात है इसमें संक्रमण फैला कैसे, संक्रमण के चपेट में आया कैसे, इस स्वास्थ्य महकमा जांच करने में जुटी है और इसे पता लगाने की भी ज़रूरत है कि आखिरकार पटना में भी अब कोरोना के कोई और कोरोना के कोई और भी संक्रमित मरीज था क्या जिसके संपर्क में आने से ये संक्रमित हुआ है। इसके, इसका इलाज राजधानी पटना के विभिन्न हॉस्पिटलों में चला है और प्रशासन इस बात को देखते हुए, इस बात को नज़र में रखते हुए उन सभी अस्पतालों के लोगों को भी चिन्हित करके और जहां-जहां इसके, इसके संपर्क में लोग रहे हैं उन सबों को चिन्हित करके क्वारंटाइन किया जा रहा है। आइसो, होम आइसोलेट भी कई लोगों को किया गया है और अब तक 68 यानी अड़सठ लोगों की जानकारी मिल चुकी है जो इसके संपर्क में आए हैं। पुलिस प्रशासन और स्वास्थ्य विभाग के अधिकारी इस बात की पता लगाने में जुटे हैं कि आखिरकार वास्तविक तौर पे कितने लोगों के संपर्क में आया, जब इसका कोई ट्रैवल हिस्ट्री नहीं था तो आखिरकार ये कैसे कोरोना के चपेट में आया, इस बात की भी जानकारी पुलिस लेने में जुटी है। Today Bihar News आपसे अपील कर रहा है कि आप लॉकडाउन में अपने घरों में रहें ताकि आप भी कोरोना वायरस की चपेट में ना आए, आप में कोरोना वायरस का संक्रमण ना फैले। फिलहाल देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए Today Bihar News.
पुलिस की टीम ज्यों ही आगे बढ़ी, पुलिस के जवानों की नजर।